हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
अगर मैं आपसे पूछूं कि लाइफ का रियल मीनिंग आपको कब पता चलता है, जानता हूं सबका जवाब एक भी हो सकता है और अलग भी। मेरा जवाब होगा जब आपको अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का पता चलता है। चलिए बढ़ते हैं आज के कंपनी शेयर की तरफ। लेकिन अगर आप चैनल पर नए हैं तो फ्यूचर अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। 3i Infotech company को लेकर इन्वेस्टर्स के मन में काफ़ी सारे सवाल घूम रहे हैं। शेयर का करंट मार्केट प्राइस या आप कह सकते हैं शेयर लास्ट 10.5 पर क्लोज हुआ था। कंपनी की परफॉर्मेंस को लेकर शायद ही किसी के मन में कोई सवाल उठे, लेकिन मेरे को ऐसे मैसेज रिसीव हुए जहां आपने पूछा क्या मेरा सारा पैसा डूब जाएगा या फिर कंपनी बंद होने जा रही है। देखो, ये पहली कंपनी तो नहीं जो डीलिस्ट होकर Relist होगी। पहले भी काफ़ी सारी कंपनी के केस में ऐसा हुआ है, चाहे आप रुचि सोया कंपनी की बात कर लें। माना कि कंपनी पर डेट 550 करोड़ का है, लेकिन free cash flow 79 crore, annual profit 391 crore और मार्च एंड क्वार्टर में 344 करोड़ का प्रॉफिट रहा। ये सब कुछ समझकर इस कंपनी को लो डेट पर कंसिडर कर सकते हैं। I hope creditors point of view से आपको पॉइंट क्लियर हो गया होगा। आपके लिए बाउंडिंग थोड़ी ना है, आप जब चाहें अपनी होल्डिंग्स को बेचकर एग्जिट हो सकते हैं। जब कंपनी दोबारा से रिलिस्ट होगी या कुछ डेट डिस्क्लोज होगी, अभी ऐसा कुछ है नहीं। जो आपकी इन्वेस्टमेंट है वही रहेगी। ऐसा नहीं होता कि अभी आपके पास 10,000 की इन्वेस्टमेंट है और बाद में ज़ीरो हो जाएगी। ये तो कोई सेंस बनी नहीं, ये हम कह सकते हैं आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बात है। मैनेजमेंट का मानना है कि कंपनी जिस तरह से ग्रो कर रही है उसका शेयर कहीं ना कहीं काफ़ी नीचे है। ऐसे ही मैंने आपको बेस्ट पेनी स्टॉक सीरीज में ब्राइटकॉम ग्रुप के बारे में बताया था। इतने अच्छे रिटर्न होने के बाद भी शेयर का प्राइस जस्टिफाई नहीं लगता। एक टाइम था जब आईसीआईसीआई ने 3i Infotech का साथ छोड़ दिया था और कंपनी अपने डाउन लेवल से उठकर आज इस पोजीशन पर है। मैं अपनी बात को ज़्यादा लंबी नहीं करना चाहता। अच्छा रहेगा एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स बेवजह की टेंशन ना ले। ये कंपनी हर एंगल से खरी उतरती है और नेगेटिव पॉइंट्स के मुकाबले पॉजिटिव पॉइंट्स कहीं ज़्यादा दिखाई देते हैं। बस आप अपना प्रॉफिट बुक करने पर फोकस रखें, बाकी काम कंपनी और एक्सचेंज पर छोड़ दें। अगर ऐसे किसी का पैसा शेयर मार्केट में डूबने लग जाएगा तो फिर शायद ही कोई इस मार्केट में इन्वेस्टमेंट के लिए इंटरेस्ट दिखाएगा। कंपनी को भी सारे रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ नॉर्म्स और पॉलिसीज़ को कंप्लाई करना पड़ता है। क्या पता शेयर हज़ार के प्राइस पर रिलिस्ट हो जाए, अभी तो कुछ कंफर्म है नहीं, हम सिर्फ प्रिडिक्ट कर सकते हैं। I hope ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए कहीं ना कहीं बेनिफिशियल ज़रूर रहेगी। अभी आपके मन में कुछ सवाल हैं तो फिर एक कप कॉफ़ी पीते हुए आराम से बैठकर हर एक पॉइंट को समझे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.